हेलो पच्छो इस वीडियो में हम चित्रवर्णन के बारे में देखने वाज़े हैं चित्रवर्णन को एंगरेजी में क्या रखा जाता है पिच्चर नैरेशन तो पर चित्रवर्णन कैसे किया जाता है चित्रवर्णन किस तरह करने चाहिए किस तरह करना चाहिए, चितरवर्णा में किस बातों का ध्यान रखना चाहिए, इन सब के बारे में अब हम इस वर्णिंग वीडियो में सिखने वाले हैं सबसे पहले कौन सा चितरवर्णा में कौन सा शक्त दगवा गए हैं, एक है चितरव, दूसरा है वर्ण वर्लन का अर्थ होता है किसी चीज के बारे में विस्तार से बताना क्या कहलाता है वर्लन कहलाता है वर्लन का अर्थ होता है विस्तार से बताना आप क्या करते हो अगर आपको किसी चीज के बारे में बताना होता है तो शोट में आप बताते हो तो वो क्या हो जाता है वो समझाय में मुश्किल हो जाती है, लेकिन इसमें क्या करा गया है, किसी का भी वर्णन आपको कैसे करना है, किसी भी चीज का वर्णन आपको कैसे करना होता है, किसी भी चीज के बारे में विस्तार से बताना होता है, किसी भी चीज के बारे में विस्तार से बताना होता है, वहां उस चितर में जो भी कुछ दिखाया गया है, जो भी पिचर से जो भी चितर दिखाया गया है, उस पिचर को आपको क्या करना है, विस्तार से बताना होता है, ताकि वो चितर किस बारे में दिया गया है, वो इसका आप अमुमान लगा सकते हैं, वो बाते आप स्पष्ट चीज के बारे में विस्ता से बताना है। जो चित्रक केसे किते हैं, इसके बारे में देखते हैं। किसी चित्र को देखकर उसका विस्कुरुत वर्णन गहला ही चित्रवर्णन कहलाता है। किसी भी चित्रव आपको क्या क्या करना पड़ता है। चित्र वर्णन में चित्र दिये जाते हैं और वो चित्र भी कैसे होते हैं प्रभावशाली होते हैं वो समझने में आसान होते हैं तो वो सर्थ चित्र को देखकर आपको क्या करना पड़ता है उसमें जो भी चित्रित आपको दिकाय गई है चित्रित जो भी आपको वर्णन कि आप क्षिआ दे जाता है, उसमें किसी नी भाषा का उपयो किया जाता है है सिल होघन पर आपको पिछ्रत काई देते हैं और एक स्थान दिया जाता है और उस स्थान के पर अलग-अलग जित्र है जित्रत किये जाते हैं और उन्हों में छित्र क्याती है तो इंसरी शूर्ण तो आपके मन में जो भाव आते हैं तो चितर में क्या होते हैं उसरे चितरों को देखके आपके दिमाग में आपका दिमाग DulWest जो है ना कि यह चित्री स्थान ना होता है तौ आपके उसमें भावी आते है और इस श्त्र Griffith का सिफन फूत prediction क्म्धिय। चित्र होती कि गुषए नारता है Years कम इसे लिखना पड़ता है उसे kya पेते हैं स्चित्रध्वानन्त कहते है है तो उसमें क्या होता है जो जो भी चीजे बताई जाती है। उसको आपको विस्तुरोंत से बनन करना पड़ता है। और वो एक दूसरी से चीजे जूड़ी है, वो भी आपको ठेक से बताना पड़ता है। चित्रवर्णन में क्या होता है चित्रवर्णन में चित्र दिया जाता है और उस चित्र को देखकर आपको जो उसमें चीजे है जो भी कुछ आपको वापर चित्र दिकाई देखते हैं तो एक चित्र में अलग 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 आपको उसमें दिकाई देने वादे पूरी चीजों आपको विश्रूत वर्णन करना पड़ता है, समझों यह एक चित्र यहाँ पर दिखाया गया है, तो आपको यह चित्र देखती ही समझ में आता है ना, इस चित्र में क्या है, इस चित्र में समुद्र किनारा दिखाया गया है, तो देखो इस चित्र में समुद्र है, समुद् रबे तो उसके साथ ही दो बच्चे गेंड के साथ खेल रहे हैं तो तो बच्चे ऊंट आ कर रहे है कर रहे हैं लापके क्या रहें है तो आपको जह नीचे बैके ये दो बच्चेये हैं तो वह क्यां कर रहे है रेच से रेच जो बालू बालू है उससे क्या कर रहे हैं घर बना रहे हैं तो आपको उसको नाम दिया तो भी चलेगा रज़त सिता क्या बना रहे हैं रेत के बालू से घर बना रहे हैं तो इसमें इस फिचर में जो भी कुछ आपको दिखाए देता है इसका आपको वर्मान करना होता है समुद्र में आपको क्या दिकाई दे रहा है, समुद्र में नावे चल रही है, और क्या वो लहरे कैसे दिकाई दे रही है, वो लहरे भी अच्छी तरह से आपको लजर आती है ना, तो वहाँ बर वो लहरे समुद्र में लहरे उमड रही है, उसके साथ ही क्या दिकाई दे रह तो वो भी आपको ठीक तरसे देखकर लिखना है, सूरहे समुद्र में सूरज दूग रहा है, उसके साथ ये कुछ पंची उपर ऊड़ रहे हैं समुद्र के ऊपर, वहाँ पर ये भी आपको लगना जा लिखना है, कि वहाँ पर कुछ पंची आस्मान में ऊड़ रहे हैं, तो देखो कि क्तर चुत्रे को कि आगे हैं कaucoup तो को नenty है तो इस से आपके त्याह हो गया कि मेरे मन बें टो मैंने बताई है वैसे हिम आपको जो आपके म मन में ख्याल है और उस चुत्रे में जो भी चुत्रे कम बाते हैं वसका मेल होना चाहिए उससे अलग आपको कुछ भी नहीं लिकना चाहिए, उसका में होना चाहिए, जो भी कुछ बाते होती है, वो आपको क्या करना है, मले में आपके जो भाव आते हैं, उससे आपका क्या बता है, खल्पना शक्ति का विकास होता है, और उसके साथ ही आपकी अउलोबर शमता बढ आपको observation direction कैसा है यह भी improve होता है आपसे इसका आपके दिमाग में skill develop हो जाता है इसलिए आपको क्या करना चाहिए चित्रा देखकर उसका बनना आपने शब्दों में करने की कोशिश करनी चाहिए अलग-अलग आपके किता में चित्रा दिये हैं तो इसको चित्रों को देखकर दिवाली का चित्रों होता है किसी घर का दिवाली का चित्रों होता है वहापर क्या होता है पंतिया जलाई भी दिकाए दे रही है एका उरत आपके आपके आपी घर पर रंगोली निकालती है ना तो एका उरत रंगोली निकाले होती है उस घर का जो आदमी होता है वो क्या यालाता है मिटाया लाता है उसका चितरा दिखाया चाहिए तो पूरा का पूरा घराइटिंग से ड़्पनतियों से सजाया जाता है इसका आपको तो अगर आपको तो जोग सब्सक्र da अगर आपको समझ में आ गया है तो आपी खुद पोशिश को रोचितरवत्न करने की अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हैं Thank you